Hey everybody, welcome back to learn to compete. My name is Hardev Singh Thakur और हम जिस टॉपिक की बात कर रहे हैं वो है measurement of national income. Measurement of national income हमारा टॉपिक चला हुआ है। दो मेथड हम ऑलरेडी कर चुके हैं, एक मेथड है Value added method और दूसरा है income method. आज हम बात करेंगे expenditure method के बारे में। अगर आप लोगों ने Value added method और income method की वीडियो नहीं देखी है तो ऊपर आई बटन दिया हुआ है, वहां पे आप जाके देख सकते हैं। आज हम बात करेंगे expenditure method की। तो शुरू करते हैं। देखिए, तीन मेथड की हमने बात करी थी। Value added method होता है, एक income method होता है, expenditure method होता है। क्यों तीन मेथड होते हैं? क्योंकि हमारी इकोनॉमी जो है वो तीन फेजेस से गुजरती है। एक फेज होता है प्रोडक्शन का, जो भी हम सामान बनाते हैं तो हम क्या करते हैं, उसमें वैल्यू ऐड करते हैं। मान लीजिए हमने रॉ मटेरियल से क्या बनाया, एल्यूमिनियम बनाया, तो हमने क्या कर दिया, उसमें रॉ मटेरियल में वैल्यू ऐड कर दी। उस एल्यूमिनियम से हमने अगर एल्यूमिनियम गेट बनाए तो हमने क्या कर दिया, एल्यूमिनियम में वैल्यू एड कर दी और क्या हो गया, वो एल्यूमिनियम से एल्यूमिनियम गेट बन गई। तो इस तरीके से हम वैल्यू ऐड करते चलते हैं और उसको अगर हम टोटल कर ले तो हम National income निकाल सकते हैं। तो वो था Value added method. प्रोडक्शन के बाद फेज आता है इनकम का, यानी कि जो फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है उन्हें जो हम इनकम प्रोवाइड करते हैं, अगर हम उन्हें कैलकुलेट कर लें तो हम क्या निकाल सकते हैं, National income निकाल सकते हैं। इसी तरह जब वो इनकम अर्न करते हैं फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन, तो क्या करते हैं, एक्सपेंडिचर भी करते हैं। अब वो एक्सपेंडिचर किसमें करेंगे, जो चीजें प्रोड्यूस की गई हैं उन पे पैसा खर्चेंगे वो, ठीक है। तो वो होता है हमारा expenditure method. इसमें क्या है, जितना भी एक्सपेंडिचर किया गया है डिफरेंट फैक्टर्स के द्वारा उन सबको हम ऐड कर लेंगे और हमें National income मिल जाती है। तो आज हम बात करेंगे इस expenditure method के बारे में। अगर मैं डेफिनेशन की बात करूं तो expenditure method arrives at national income by adding up all expenditure made on goods and services during a year, यानी कि फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज पे एक साल के अंदर जितना भी एक्सपेंडिचर किया गया है अगर हम उस सारे को कैलकुलेट कर लें तो हम National income आसानी से निकाल सकते हैं। अब देखिए, जो भी गुड्स एंड सर्विसेज मार्केट में प्रोड्यूस हुई हैं उन पे एक्सपेंडिचर हुआ होगा, ये बात तो हमने कर ली। अब एक्सपेंडिचर करेगा कौन? पहला एक्सपेंडिचर होता है प्राइवेट कंजप्शन एक्सपेंडिचर, यानी कि हाउस होल्ड। हाउस होल्ड जो है सामान खरीदते हैं, अब वो सामान खरीदते हैं तो क्या करते हैं, कंजप्शन एक्सपेंडिचर करते हैं, जिसे हम कहते हैं प्राइवेट कंजप्शन एक्सपेंडिचर, यानी कि डिफरेंट हाउस होल्ड द्वारा जो जो एक्सपेंडिचर किया गया है उसे हम कैलकुलेट कर लेंगे। और फिर इसमें हम क्या ऐड करेंगे, इसमें हम ऐड करेंगे government consumption expenditure. Government consumption expenditure क्या होता है, देखिए गवर्नमेंट कुछ सर्विसेज प्रोवाइड करती है। अब उस सर्विसेज जैसे मान लीजिए स्कूल्स, हॉस्पिटल गवर्नमेंट ने बनाए हुए हैं, गवर्नमेंट ने अब टीचर्स से सर्विसेज ली, गवर्नमेंट ने डॉक्टर से सर्विसेज ली। इसके अलावा क्या होता है, डिफेंस एक्सपेंडिचर होता है। तो इन सर्विसेज पे जो भी खर्चा हो रहा है वो गवर्नमेंट द्वारा कंजप्शन एक्सपेंडिचर किया जा रहा है। ये एक्सपेंडिचर कौन सा होगा, कंजप्शन एक्सपेंडिचर होगा। इस खर्चे के अलावा गवर्नमेंट क्या करती है, गवर्नमेंट इन्वेस्टमेंट करती है। इन्वेस्टमेंट क्या थी, गवर्नमेंट कैपिटल एक्सपेंडिचर करती है। वो कैपिटल एक्सपेंडिचर किसमें कैलकुलेट होता है, वो इन्वेस्टमेंट में कैलकुलेट होता है। तो उसे भी हम ऐड करेंगे, उसे किसमें ऐड करेंगे हम, ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन।
अब इसमें कौन कौन खर्चा करता है? इसमें फर्म भी आ जाती है और गवर्नमेंट भी आ जाती है। यहाँ पे हमने ऐड किया कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, यहाँ हम ऐड कर रहे हैं कैपिटल फॉर्मेशन यानी कि इन्वेस्टमेंट। और इन्वेस्टमेंट दो टाइप की होती है, एक इन्वेस्टमेंट होती है हमारी gross fix capital formation. Fix capital formation कौन सा? जो मशीनरी खरीदी गई, जो प्लांट लगाए गए, ये सब क्या है? ये फिक्स कैपिटल क्रिएट की गई है। दूसरा हमारा इन्वेस्टमेंट होता है इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट। अब इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट क्या है? यानी कि स्टॉक में जो चेंज किया गया, जैसे मान लीजिए हमारी किसी फर्म के पास ऑलरेडी 40 क्वांटिटी पड़ी थी किसी प्रोडक्ट की, इतनी क्वांटिटी उसकी इन्वेंट्री में ऑलरेडी पड़ी है, उसने 100 क्वांटिटी और प्रोड्यूस कर ली। अब 100 क्वांटिटी में से 80 क्वांटिटी क्या है उसने बेच दी और उससे उसका पैसा कमा लिया, लेकिन 20 क्वांटिटी उसकी अभी बच गई है, ठीक है। इस पे वो इन्वेस्टमेंट ऑलरेडी कर चुका है, यानी पैसा वो ऑलरेडी खर्च कर चुका है, लेकिन उसके पास क्या है, ये प्रोडक्ट अभी बच गया है जो कि अभी सेल नहीं हुआ है। तो उसके पास टोटल कितना प्रोडक्ट बच गया सेल होने से? 40 प्लस 20 यानी कि 60 क्वांटिटी उसके पास अभी बची है। तो अगर हमने इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट निकालनी है तो हम कैसे निकालते हैं? Final stock minus initial stock, यानी कि 60 फाइनल है हमारा स्टॉक जो बचा है, माइनस इनिशियल कितना था हमारा 40 था। जब हमारा फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट हुआ था तो हमारी फर्म के पास ऑलरेडी 40 क्वांटिटी बची हुई थी पहले की, तो हमारा इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट कितनी आ गई? 20 क्वांटिटी। यही आप देख सकते हैं यहाँ पे जो 20 इसका बचा था सेल होने से, वही इसकी इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट है। अब इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट में क्या आता है? रॉ मटेरियल, जो रॉ मटेरियल कंपनी ने खरीद रखा है, अनफिनिश्ड गुड और क्या स्टॉक। अब अनफिनिश्ड गुड क्या है? हमारी फर्म इस पे एक्सपेंडिचर कर चुकी है ऑलरेडी, लेकिन अभी ये सेल नहीं हुई है क्योंकि अभी ये फिनिश नहीं हुई। रॉ मटेरियल, अब आप बोलेंगे सर रॉ मटेरियल क्यों ऐड हो रहा है, ये तो इंटरमीडिएट गुड होगी। देखिए इंटरमीडिएट गुड तब होती जब हमारा फाइनल प्रोडक्ट बनके तैयार हो चुका होता और वो बिक गया होता, लेकिन अभी ये रॉ मटेरियल पे हमारी फर्म जो है खर्चा कर चुकी है, इसका कोई फाइनल प्रोडक्ट अभी नहीं बना है। तो रॉ मटेरियल हमेशा ऐड किया जाता है, जो रॉ मटेरियल पे खर्चा हुआ होगा वो हमेशा ऐड किया जाएगा, अनफिनिश्ड गुड का खर्चा ऐड किया जाएगा, और ये सब कुछ टोटल मिला के क्या होता है, हमारा स्टॉक होता है। तो हम हमेशा final stock minus initial stock करते हैं इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट निकालने के लिए। तो आप याद रखिएगा ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन में Gross fixed capital formation और इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट दोनों आता है। कभी भी फिक्स कैपिटल फॉर्मेशन और डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन में कंफ्यूज नहीं होना है। जब भी क्वेश्चन में दिया होगा फिक्स कैपिटल फॉर्मेशन तो उसके साथ इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट जरूर दी होगी, और इन दोनों को ऐड करके आपने पहले ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन निकालना है। इसके बाद लास्ट आता है हमारे पास नेट एक्सपोर्ट, यानी कि जितना भी मार्केट में प्रोडक्ट बना वो या तो प्राइवेट कंजप्शन द्वारा एक्सपेंडिचर कर लिया गया या गवर्नमेंट द्वारा एक्सपेंडिचर कर लिया गया या फिर हमारी इन्वेस्टमेंट में खर्च हो गया वो प्रोडक्ट। लेकिन कुछ प्रोडक्ट हमने क्या कर दिया, एक्सपोर्ट कर दिया, यानी फॉरेनर्स ने एक्सपेंडिचर किया हमारे प्रोडक्ट के ऊपर, लेकिन हमने भी कुछ एक्सपेंडिचर किया फॉरेनर्स के प्रोडक्ट के ऊपर, यानी कि हमने फॉरेन से कुछ प्रोडक्ट खरीदा है, ठीक है, वो हमने हमारी इकोनॉमी में बने प्रोडक्ट पे एक्सपेंडिचर नहीं किया है, वो हमने फॉरेन से मंगाया है। तो अगर हमारे फॉरेनर्स ने जो हमारे प्रोडक्ट पे एक्सपेंडिचर किया है उसमें से हमने जो फॉरेनर्स के प्रोडक्ट पे एक्सपेंडिचर किया है वो घटा दे तो उसे हम कहते हैं नेट एक्सपोर्ट। यानी कि एक्सपोर्ट की वैल्यू माइनस इंपोर्ट की वैल्यू अगर हम निकाल लें तो हमारे पास नेट एक्सपोर्ट की वैल्यू आ जाएगी। तो इन सबको कैलकुलेट करके हमारे पास आता है GDP at market price. यहाँ पे GDP at market price को हम कैसे लिख सकते हैं? Consumption expenditure plus government consumption expenditure plus gross domestic capital formation plus net export, यानी कि एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट, या फिर आप ऐसे लिख लीजिए private consumption expenditure, government consumption expenditure plus gross domestic capital formation plus net export. Okay, तो ये आ गया हमारे पास GDP at market price. और हमें पता है कि National income जो होती है वो होती है NNP at factor cost. आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ ग्रॉस की बात हो रही है, यहाँ नेट की बात हो रही है, यहाँ डोमेस्टिक प्रोडक्ट की बात हो रही है, यहाँ नेशनल प्रोडक्ट की बात हो रही है। तो जब हमने ग्रॉस से नेट पे जाना है तो हम क्या करेंगे? ग्रॉस देखिए मैंने आपको बताया था, याद रखने का आसान तरीका क्या है कि ग्रॉस जो है वो बड़ी टर्म है, नेट जो है वो छोटी टर्म है। तो बड़ी टर्म में से अगर हमने छोटी टर्म पे जाना है तो हम माइनस कर देते हैं, और क्या माइनस कर देते हैं हम? GDP at market price में से हम घटा देंगे डेप्रिसिएशन, और हमारे पास क्या आ जाएगा? Net domestic product at market price. अब यहाँ पे भी नेट है, यहाँ पे भी नेट है, लेकिन यहाँ पे अभी डोमेस्टिक प्रोडक्ट है और यहाँ पे नेशनल प्रोडक्ट पे हमने जाना है। तो हमें पता है डोमेस्टिक प्रोडक्ट छोटी टर्म है, नेशनल प्रोडक्ट बड़ी टर्म है, तो हम क्या कर देते हैं? एडिशन कर देते हैं। तो NDP at market price में हम क्या ऐड कर देंगे? Net factor income from abroad. अब हमारे पास आ गया NNP at market price. अब मार्केट प्राइस से हमने किस पे जाना है? फैक्टर कॉस्ट पे जाना है। और मैंने आपको हर वीडियो में बताया हुआ है कि जब हमने मार्केट प्राइस से फैक्टर कॉस्ट में जाना है तब हम माइनस कर देते हैं नेट इनडायरेक्ट टैक्स। हमारे पास आ जाता है NNP at factor cost. Net indirect tax को हम क्या कहते हैं? इनडायरेक्ट टैक्स माइनस सब्सिडी। अब यहाँ पे दो बातें जानने वाली हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लीज उसे ध्यान से सुनिएगा। देखिए, जब हमने Value added method से National income निकाली थी, तो जब हमने सब कुछ कैलकुलेट किया था, वैल्यू एडेड जितनी भी वैल्यू ऐड हुई थी, तो हमारे पास क्या आया था? Gross value added at market price आया था, जिसे हमने क्या बोला था? GDP at market price भी कहते हैं, और इससे हमने National income निकाल ली थी। दूसरा मेथड है हमारा expenditure method. Expenditure method में भी जब हमने सब कुछ ऐड कर दिया तो हमारे पास क्या आया? GDP at market price, यानी कि सारा एक्सपेंडिचर ऐड करने के बाद हमारे पास क्या आया? GDP at market price. लेकिन जो income method है, income method में हम जब सब कुछ ऐड करते हैं तो हमारे पास आता है NDP at factor cost. ये डिफरेंस हमेशा याद रखिएगा आप। वैल्यू एडेड में भी हमें GDP at market price मिलती है और expenditure method में भी हमें GDP at market price मिलती है, लेकिन income method में हमें क्या मिलता है? Domestic income मिलती है, जिसे हम कहते हैं NDP at factor cost. तो कई बार हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये सब ऐड करने के बाद आखिर हमारे पास आता क्या है। ठीक है, ये तीन अलग अलग मेथड हैं। इन दो मेथड में हमारे पास GDP at market price आएगी और उससे हम NNP at factor cost निकालेंगे। यहाँ पे हमारे पास NDP at factor cost आता है, उससे हम NNP at factor cost निकाल लेते हैं। पहली बात तो ये होगी। दूसरी बात का कंफ्यूजन कहाँ पे होता है, देखिए ये ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन है, ये Gross fixed capital formation है। जब हम फिक्स्ड कैपिटल फॉर्मेशन में इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट ऐड कर देते हैं तब हमारे पास ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन आता है।
और एक चीज हमेशा याद रखिएगा कि अगर आपको कई बार क्वेश्चन में यहाँ ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन की जगह नेट डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन दे दिया, तब आपने क्या करना है। देखिए, या तो आप नेट डोमेस्टिक से ग्रॉस डोमेस्टिक निकाल लेंगे, नेट से डोमेस्टिक पे जाना हो तो क्या करते हैं हम प्लस डेप्रिसिएशन कर देते हैं, या तो आप नेट डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन से ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन निकाल लीजिए, या आप क्या कीजिए नेट डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन को ही ऐड कर दीजिए ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन की जगह। अगर आप नेट को ऐड कर देंगे तो क्या होगा, देखिए ग्रॉस से नेट पे जाने के लिए क्या होता है, डेप्रिसिएशन माइनस होता है, यानी कि हम ऑलरेडी माइनस कर चुके हैं डेप्रिसिएशन को। अगर हम net domestic capital formation add कर रहे हैं तो हमें क्या मिलेगा, हमें मिलेगा NDP at market price. आप देख सकते हैं हमें GDP at market price नहीं मिला, हमें मिला NDP at market price. क्यों? क्योंकि हमने यहाँ पे डेप्रिसिएशन ऑलरेडी माइनस कर दिया है, तो हम दोबारा डेप्रिसिएशन GDP में से माइनस नहीं करेंगे, हमें ऑलरेडी वो क्या मिलेगा, NDP at market price मिलेगा। इस चीज का ध्यान रखिएगा, यहीं पे सबसे ज्यादा कंफ्यूज करने की कोशिश की जाती है। यहाँ पे हमेशा आपने या तो ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन ही ऐड करना है, और ये Gross fixed capital formation और ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन में डिफरेंस याद रखिएगा। Gross fixed capital formation में हम इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट को ऐड करेंगे, फिर हमारे पास ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन आएगा। तो ये था हमारा expenditure method. अब इसमें भी कुछ प्रिकॉशन यूज की जाती हैं। क्या है वो प्रिकॉशन? देखिए, पहला ये है कि expenditure on transfer payment by government should not be included, यानी कि ट्रांसफर पेमेंट कैसी होती है, ओल्ड एज पेंशन स्कीम, तो ये सब क्या होते हैं, इनके बदले में गवर्नमेंट क्या नहीं ले रही है, कोई प्रोडक्टिव सर्विसेज नहीं ले रही है। ये एक्सपेंडिचर जो प्रोडक्टिव सर्विसेज पे नहीं किया जाता है, इसलिए ये National income में ऐड नहीं होता। दूसरा है expenditure on purchase of old share and bonds, जो एक्सपेंडिचर किया गया है ओल्ड शेयर एंड बॉन्ड पे वो भी ऐड नहीं किया जाता, क्योंकि ये सिर्फ एक ओनरशिप डॉक्यूमेंट है, है ना, ये किसी भी गुड्स एंड सर्विसेज जो इकोनॉमी में इस साल प्रोड्यूस की गई है उस पर खर्चा नहीं किया गया है, इसलिए ये भी हमारा National income में ऐड नहीं किया जाता। तीसरा आता है हमारा expenditure on second hand good should not be included. ये मैं आपको हर वीडियो में बता चुका हूँ कि सेकंड हैंड गुड पे जो भी खर्चा होगा वो ऐड नहीं होगा, क्योंकि वो पिछले साल का जब हमने National income निकाला था उसमें ऐड हो चुका है। फोर्थ है हमारे पास एक्सपेंडिचर और intermediate good should not be included. इस पर भी हम बात कर चुके हैं कि हमेशा फाइनल गुड की वैल्यू को ही कैलकुलेट किया जाता है, तो एक्सपेंडिचर भी जो फाइनल गुड पे होगा सिर्फ उसे ही हम कैलकुलेट करेंगे, इंटरमीडिएट गुड के एक्सपेंडिचर को हम कैलकुलेट नहीं करेंगे। तो आई होप आप लोगों को सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी कुछ कंफ्यूजन है तो प्लीज कमेंट बॉक्स में लिखना मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बी सेफ, कीप लर्निंग, जय हिंद, धन्यवाद।